नमस्कार। मारक ग्रह होते क्या हैं और मारकेश की दशा क्या होती है? हमने आपको पिछले वीडियो में बताया सूर्य के मारकेश दशा से कैसे बचें, चंद्रमा की मारक दशाओं से कैसे बचें और बुध की मारक दशाओं से कैसे बचें। अब हम आपको आगे बताते हैं। ऐसे हमने पिछले वीडियो में जानकारी दी थी कि किस लग्न के लिए कौन-कौन से ग्रह मारक होते हैं। अब हम बता रहे हैं मंगल अगर मारकेश हो तो क्या करना चाहिए। मंगल अगर मारक हो तो इसकी दशा से बचने के उपाय के बारे में आप जानिए। मंगल मारक हो जाए तो मंगल मारक होने पर उससे बचने के लिए आप मंगलवार का व्रत रखें। मंगलवार को हनुमान जी के चरणों में सिंदूर अर्पित करें। अगर आप महिला हैं तो लाल फूल अर्पित करें, महिलाएँ सिंदूर अर्पित नहीं करेंगी। रोज सुबह राम रक्षा स्रोत का पाठ करें। रात में सोने के पहले महामृत्युंजय मंत्र का जप करें। मंत्र होगा ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्युर्मुक्षीय मामृतात्। अब हम आपको बताते हैं बृहस्पति अगर मारक है तो इसकी मारक दशा से कैसे बचें, बृहस्पति की निगेटिविटी को कैसे दूर करें, क्या उपाय करना चाहिए। बृहस्पतिवार का व्रत रखें, सोने और पीली चीज़ों से आप परहेज करें। बृहस्पतिवार के दिन चने की दाल का दान करें और रोज़ सवेरे विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कीजिए और रोज़ शाम के समय महामृत्युंजय मंत्र का तीन माला जप कीजिए, यानी 108 गुना तीन बार जप करना है आपको। मंत्र वही होगा, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्युर्मुक्षीय मामृतात्। ये महामृत्युंजय मंत्र है, इसका जप करना है। अब हम बात करते हैं शुक्र अगर मारक हो तो इसकी मारक दशाओं से बचने के लिए क्या करना चाहिए। अगर शुक्र की मारक दशा आ गई हो तो शुक्रवार के दिन आप शिवलिंग शिवलिंग के ऊपर इत्र और जल अर्पित करें। शुक्रवार के दिन ही सफ़ेद मिठाई का दान करें। हीरा आप भूल कर भी धारण ना करें। रोज़ सुबह और शाम में 108 बार महामृत्युंजय मंत्र का जप करें। ये सब उपाय आपको मारक दशाओं के अवधि के समय करना है। अगर शनि मारक हो तो कैसे बचें? शनि की मारक दशाओं में क्या करना चाहिए बचने के लिए? आप रोज़ सवेरे भगवान सूर्य को जल अर्पित करें और वहीं पर खड़े होकर भगवान सूर्य के सामने हनुमान चालीसा का पाठ करें।
हर शनिवार को छाया का दान करें। एक स्टील की कटोरी में सरसों का तेल ले लें, फिर आप अपना उसमें चेहरा देखें और किसी निर्धन को दान कर दें। इसे छाया दान कहते हैं। हर शनिवार को अपने सर से रोटी वार कर किसी पशु को खिला दें और परामर्श लेकर मूँगा ज़रूर पहने। सुबह शाम महामृत्युंजय मंत्र का तीन तीन माला जप करें। इससे शनि की मारक दशा का प्रभाव समाप्त हो जाएगा।